चलिए बच्चों देखिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन, तेरहवां क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। ठीक है, क्या कह रहा है देखो, find the roots of the equation two x square minus five x plus three बराबर zero by the factorisation. Factorisation में मतलब गुणनखंड विधि से, यानी गुणनखंड करके हमें क्या करने हैं, इसके रूट्स फाइंड आउट करने हैं। रूट्स का मतलब होता है जो x की वो वैल्यूज जो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करे, ठीक है, वही हमारे इसके रूट्स कहलाते हैं। ठीक है, रूट्स मतलब हमारा जो x की जो दो वैल्यूज आएँगी वही हमारे क्या होंगे, रूट कहलाएँगे। ठीक है, तो कैसे करेंगे देखो, ये आपने सीख तो लिया ही है कैसे गुणनखंड करना है हमें। पहले क्या करेंगे, इन दोनों का मल्टीप्लाई, इन दोनों का मल्टीप्लाई कितना हो गया, सिक्स। अब सिक्स के गुणनखंड को जिस तरीके से करो कि जोड़ने पे या घटाने पे पाँच आए, तो देखो छः एकम छः, छः एकम छः कर सकते हो, छः में से एक माइनस करेंगे तो पाँच भी आ जाएगा, यानी ऐसे लिख सकते हैं माइनस का छः प्लस का एक पाँच आ गया, देखो है ना, और छः एकम छः करेंगे तो छः भी आ जाएगा। तो ये हमारे आगे क्या, इसके गुणनखंड। ठीक है, तो कर दो जरा, देखो समीकरण लिख देते हैं, दो एक्स स्क्वायर माइनस का पाँच एक्स प्लस का तीन बराबर जीरो। ठीक है, ये हो गया। अब क्या करेंगे आप, सिंपल देखो दो एक्स स्क्वायर माइनस छः एक्स प्लस एक्स प्लस तीन बराबर जीरो। ठीक है, ऐसे लिख देंगे, बताओ जल्दी से, प्लस के तीन एक्स बराबर जीरो। लेकिन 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 यहाँ पे क्या हुआ देखोगे अगर आप, तो हमारे तीन वैल्यू देखो, तीन हमारे किसके बन गए, पॉजिटिव और एक हो गया नेगेटिव। तो ये गुणनखंड नहीं होंगे, ऐसे गुणनखंड नहीं होंगे जब आपकी तीन संख्या कोई पॉजिटिव हो या एक माइनस हो या तीन नेगेटिव हो और एक प्लस हो, ऐसे कंडीशन नहीं चलेगी। या तो सारे प्लस के हों या सारे माइनस के हों या दो प्लस के दो माइनस के, यही कंडीशन होंगी तभी आपके गुणनखंड हो पाएँगे, नहीं तो नहीं होंगे। ठीक है, वरना नहीं होंगे। तो ये तरीका नहीं है, मतलब इस तरीके से तो नहीं होंगे। अब दूसरा तरीका हमें सोचना पड़ेगा। अब दूसरा तरीका क्या होगा बताओ जल्दी से। भाई तीन दूनी छः, ठीक है, और तीन और दो पाँच, ऐसे भी तो कर सकते हैं, है ना। कैसे कर सकते हैं कि देखो दो एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स माइनस तीन एक्स प्लस तीन बराबर जीरो। अब देखो दो माइनस के हो गए, दो प्लस के हो गए, ये इस तरीके से गुणनखंड हम कर सकते हैं, इस तरीके से कर सकते हैं, ऐसे हो जाएँगे आपके, है ना। अब देखो दो कॉमन ले लो, क्या बचेगा बेटा, देखो x, दो एक्स कॉमन ले लें, दो एक्स कॉमन ले लो भाई, दो एक्स बाहर निकाला तो अंदर बचा x minus one, minus three common ले लो, माइनस थ्री कॉमन लिया तो अंदर बचा एक्स माइनस वन बराबर शून्य। ठीक है, अब देखो ये कॉमन आ गए तो x minus वन एक आ गया, दूसरा x minus three common आ गया बराबर शून्य। दोनों को बराबर रख दो जीरो के, x minus one बराबर रखेंगे जीरो तो x बराबर क्या मिल गया, वन मिल गया, है ना। दो एक्स माइनस तीन बराबर जीरो रखोगे तो दो एक्स बराबर कितना हो गया तीन, और x बराबर कितना हो गया तीन बटा दो। ठीक है, थ्री बाई टू क्या हो गया, थ्री बाई टू, एक हो गया x की वैल्यू वन, एक हो गई थ्री बाई टू, दोनों हमारे क्या आ गए, रूट्स निकल के आ गए one comma three by two. तो one comma three by two ये आपका आंसर यानी ऑप्शन नंबर डी क्या हो गया, राइट आंसर हो गया। बस इतना सा ही सिंपल क्वेश्चन था और सिंपली factorisation करेंगे, आंसर ले आएंगे, है ना। चलो बढ़ते हैं आगे, आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं।